Hello students, this is Gaurav sir back again. I hope आप सब अच्छे ही होंगे। ओके, तो नेक्स्ट टॉपिक अपना लैंड इज फिक्स्ड। इसको पूरा देखिएगा, बहुत फनी वे में है। लैंड इज फिक्स्ड और लैंड इज फिक्स्ड, ज़मीन फिक्स ही रहती है सर, ज़मीन थोड़ी कम ज़्यादा होती, टॉपिक ही अलग है। First point, 75% of the people in Palampur are dependent on farming for their livelihood. मतलब वहाँ पे 75% लोग जीने के लिए खेती पर डिपेंडेंट है, वो तो पहले ही अपन ने बात कर ली। Second, their wellbeing is related to production on the farm. Wellbeing यानी उनकी ज़िंदगी कैसी अच्छी चलेगी बुरी चलेगी, सब डिपेंड करता है फार्मिंग पे प्रोडक्शन कैसा हुआ है। अगर अच्छा हुआ तो होले होले, नहीं हुआ तो गुल्ले गुल्ले। Next point, production from farm can be increase by bringing more land under cultivation. Farm से प्रोडक्शन कैसे बढ़ सकता है? अगर ज़मीन ज़्यादा बढ़ जाए, क्योंकि ज़मीन ज़्यादा होगी तो खेती ज़्यादा होगी, अभी तो लोग रहेंगे कहाँ। Next, but after 1960 no additional land has been brought under cultivation. लेकिन पता है टेंशन की बात क्या है, 1960 के बाद कोई एरिया है ना, लैंड मतलब इतना बढ़ा ही नहीं है वहाँ पे। सर लैंड वैसे बढ़ता भी नहीं है, क्या है वहाँ की ज़मीन में लोग घर पे भी रहेंगे, हाईवे भी बनेगा, रोड भी बनेगा, तो लैंड कैसे बढ़ेगा? तो कुल मिला के लैंड एक जगह फिक्स हो गया 1960 के बाद। Next topic, ways to grow more from the same land. एक ही ज़मीन से ज़्यादा से ज़्यादा कैसे उगाएं उसी साल के अंदर। सबसे पहला कॉन्सेप्ट है multiple cropping. First point, in Palampur farmers prefer multiple cropping to increase production from the same piece of land. बेटा ये एक ही लाइन है, वो दो में आ गया पॉइंट में, सॉरी। Palampur में फार्मर क्या प्रेफर करते हैं? मल्टीपल क्रॉपिंग, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा ज़मीन से क्रॉप्स निकाल सकें। बेटा अगर एक फसल उगाए ना तो सिंगल क्रॉपिंग, एक से ज़्यादा फसल उगाए ना तो मल्टीपल क्रॉपिंग। जी sir. Next, multiple cropping is the most common way to increase production. Multiple cropping एक ऐसा मेथड है जिससे आप प्रोडक्शन बढ़ा सकते हो, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा। आप सिर्फ ऐसा मत बरसात में ही क्यों उगा रहे हो, गर्मी में भी उगाओ, ठंड में भी उगाओ, पूरे 12 महीने उगाओ कुछ ना कुछ। Next point, during the rainy season kharif. अरे रेनी सीजन की क्रॉप को खारिफ कहते हैं, ऐसे याद रखना। रेनी में सब खराब खराब हो जाता है ना, तो खराब से खारिफ कर देना। During the rainy season kharif, farmers grow jowar and bajra which are used as cattle feed. Farmer क्या उगाते हैं? ज्वार और बाजरा, जो उनकी कैटल्स खाती हैं, गायें वैसे खाती हैं उनकी। वाओ। नेक्स्ट, आलू, हम सबका famous. Potato is cultivated in the month of October to December. Potato भी कल्टीवेट किया जाता है कब से कब तक? ठंड में, October to December. As the third crop after jowar and bajra. ज्वार और बाजरा के बाद आलू उगाया जाता है। और मेरे को लगता है पोटैटो तो सब खाते हैं, potato is eaten by everybody, don't you think so? अपन खाते हैं ना। Next, during the winter season rabi. Winter season की क्रॉप को राबी कहते हैं। ऐसा लग रहा है कि लड़की का नाम है ए राबी।
फार्मर्स ग्रो वीट, तो विंटर सीजन में यानी ठंड में क्या उगाते हैं फार्मर? वीट उगाते हैं sir. W for winter, W for wheat, trick हो गई। They keep enough wheat for their family consumption and the rest is sold in the market at Raiganj. वो काफ़ी वीट तो अपनी घर के लिए भी रखते हैं, अपने फैमिली के लिए, और बाकी का मार्केट में बेच देते हैं। रायगंज वो था ना जो Palampur से तीन किलोमीटर दूर। Yes sir. Next, some part of the land is also use for sugar cane production. ज़मीन का कुछ हिस्सा शुगर कैन प्रोडक्शन में भी यूज़ होता है, मतलब गन्ना उगाया जाता है। Sugar cane in its raw form और एज जैगरी। शुगर कैन दो तरीके से होता है, रॉ फॉर्म यानी वो डंडे वाली फॉर्म में होता है ना गन्ना वो, और एज जैगरी, जैगरी यानी गुड़। Is sold to traders in Shahpur. और ये कहाँ बेचा जाता है गन्ना, चाहे रॉ फॉर्म हो चाहे jaggery. Sir S for sugar cane है तो एस फॉर शाहपुर में बेचेंगे। क्या बात है बेटा। Next, how farmers are able to grow more than one crop. अरे क्वेश्चन भी यही है, देखो ना क्वेश्चन ही है तो आंसर भी आएगा। First point, earlier Persian wheels were use to draw water. बेटा वो होता ना अपन खींचते थे पानी, तो पहले क्या कुओं से पानी कैसे निकाला जाता था, एक तरह का चरखा होता था, व्हील होता था, तो उसे पर्शियन व्हील कहते थे। पर्शिया से आया था ना, earlier Persian wheel were use to draw water, पानी निकालने के लिए। लेकिन अब next point, but now electric run tubewells are use for irrigation. अब तो है ना ट्यूबवेल से इरीगेशन हो जाता है और वो इलेक्ट्रिसिटी से चलती है, बस वो कुएँ से जुड़ी हुई है और पानी फड़फड़ फड़फड़ाता रहता है, तो उन्हें कहते हैं electric run tubewells. Next, earlier these tubewells were installed by the government but now farmers are setting up private tubewell. पहले तो जो ट्यूबवेल थी जो इलेक्ट्रिसिटी वाली गवर्नमेंट ने लगाई, लेकिन अब फार्मर खुद की प्राइवेट ट्यूबवेल लगा रहे हैं। पैसा आ गया है भाई, अब क्या कह सकते हैं। Next, to grow more than one crop on a piece of land is known as multiple cropping. Sir पता है ना, मतलब एक से ज़्यादा क्रॉप उगाना एक ही ज़मीन पर एक ही साल के अंदर मल्टीपल क्रॉपिंग होता है, क्योंकि अगर एक क्रॉप उगाएँगे तो single cropping. Next, traditional seeds need less irrigation. जो पुराने सीड्स होते थे ना पुराने ज़माने के, traditional seeds need less irrigation. और cow dung and other natural manures and fertiliser. पुराने सीड्स में पानी कम चाहिए रहता था, काउ डंग का गोबर चाहिए रहता था, नेचुरल मैन्योर और फर्टिलाइज़र चाहिए रहते थे, पर प्रोडक्टिविटी लेस होती थी, क्रॉप कम उगती थी ना। Next point, now there comes the hope in the form of H Y V seed. अब कहते हैं ना भगवान के घर देर है पर अंधेर नहीं, तो वो क्या है रोशनी, H Y V seed which gives good output. ये सीड्स बहुत अच्छे होते हैं, इसका आउटपुट बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, बहुत बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। Next, but there is a problem यार, actually these H Y V seeds need plenty of water. पता लेकिन एच वाई वी सीड को पानी बहुत चाहिए, साले पेट भर के पानी पीते हैं, केमिकल फर्टिलाइज़र भी पीते हैं, पेस्टिसाइड भी पीते हैं, मतलब क्या करें यार, अब बताओ ना।
Next, there is a fact, एक फैक्ट है बच्चों तुम्हें बता रहा हूँ। You know guys, farmers of Punjab, Haryana and western Uttar Pradesh were the first to try out modern farming methods of farming. H Y V seed सबसे पहले किसने यूज़ किए थे? नाम याद रखना स्टेट्स का, पंजाब, हरियाणा एंड वेस्टर्न उत्तर प्रदेश। इन्होंने मॉडर्न फार्मिंग मेथड यूज़ किए थे। Means they were the first to use H Y V seed, मतलब इन्होंने पहले H Y V seed use किए थे। And they also bought farm machinery like tractors and thresher, और उन्होंने फार्म के लिए मशीनें भी खरीदी, ट्रैक्टर्स और थ्रेशर। ट्रैक्टर तो जानते हो, और थ्रेशर जो फसल काटे। Next, amazing results with the use of H Y V seed, the yield या productivity of wheat went up to thirty two hundred kilogram per hectare. पता है पूरे के पूरे जो हेक्टेयर की ज़मीन होती है ना, उस पर थर्टी टू हंड्रेड किलोग्राम होता है एक हेक्टेयर की ज़मीन पर। लेकिन जब पुराने सीड्स होते थे ना, उसमें thirteen hundred kilogram per hectare होता था, ट्रेडिशनल सीड्स थे। तो सर इसका मतलब है जो एच वाई वी सीड है उसमें प्रोडक्शन ज़्यादा होता है। मैं तो कह ही रहा था कितना होता है, thirty two hundred kilogram per hectare. और जो पुराने होते थे उसमें कितना होता था, thirteen hundred kilogram per hectare. I hope तुम्हें समझ आ गया होगा। थैंक यू बच्चों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में।